दोस्तों एक बार फिर से मैं विजाई जैन आपका अपने वीडियोज में दिल से स्वागत करता दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं सबसे बड़ी प्राब्लम सबसे बड़ी समश्या जिसने रिस्तों को जिसने लोगों के बीच के तारों को संबंदों को कनेक्शन्स को हिला दिया है तोड़ दिया है गुस्सा, ग्रोध, एंगर दोस्तों बहुत बड़ी समश्या है और सायदी कोई इंसान ऐसा होगा जो पूरी तरह से इससे मुक्त है सभी को गुस्सा आता है अलग-अलग situations पे, अलग-अलग परिस्टियों में अलग-अलग व्यक्तियों पर अलग-अलग कारणों से अलग-अलग तरीकों से मैंने इस विशाय में दोस्तों कहीं लोगों से बात की जिने गुसा आता है अपने आप से भी बात की क्योंकि मुझे भी गुसा आता है दोस्तों सबका एक ही जवाब है कि गुसा आता है कोई ये नहीं कहता कि मैं गुसा करता हूँ हर कोई इनसान इस प्रॉब्लम से इस समश्या से निजात पाना चाहता है मुक्ती पाना चाहता है लेकिन ले नहीं पा रहा है मुक्त हो नहीं पा रहा है दोस्तों अगर हम एक सच्चाई जान जाएं तो साहिट कभी गुस्सा नहीं करेंगे हाँ, हम गुस्सा नहीं करेंगे सचाई यह है दोस्तों कि गुस्सा आता नहीं है गुस्सा हम करते हैं, क्रोध हम करते हैं यानि क्रोध को करना या ना करना हमारे हाथ में है किसी और के हाथ में नहीं क्या हुआ? यकीन नहीं आ रहा सबका यही कहना है दोस्तों आपी की तरह कि अगर गुसा करना या ना करना हमारे हाथ में होता तो हम गुसा करते ही हो बला जान बुज़ कर गुसा कौन करता है दोस्तों अगर मैं साबित करते हूं आज कि गुसा आप करते हैं आपको आता नहीं है तो क्या बोलेंगे चलो दोस्तों कुछ ऐसी situations कुछ ऐसी स्ततियां लेते हैं जिन में गुसा आना या ना आना गुसा करना या ना करना ये आपके हाथ में होता है दोस्तों आप ऐसी जगा खड़े हैं जहां आपके करीबी relatives आपके बड़े आपके सम्मानित जो भी जिनको सम्मान करते हैं आपके पिता आपकी दादा जी नाना जी बड़े लोग काफी लोग खड़े हैं और वहाँ पर कुछ ऐसा हो गया किसी ने कुछ ऐसा कह दिया जिए आपके मन के अंदर कुछ गुस्से वाले भाव आए क्या उस समय आप गुस्सा करोगे क्या उस समय आप अपशब्द गाली गलोच करोगे नहीं आप गुस्से का घुट पी कर रह जाएंगे एक स्तती और लेते हैं आपके office के boss अगर आप job में हैं तो आपके office के boss और अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं तो आपके college के principal उन्होंने आपको जोड़दार से डांट लगाई आपकी गलती नहीं थी फिर भी आपको डांट लगाई क्या उस समय आप उस अगले इंसान को अपने boss को या अपने principal को बला बुरा कहोगे गाली गलुच करोगे नहीं आप गुसे का घुट पी लेंगे अगर आप ऐसी जगाँ खड़े हैं जो सामने कोई सुंदर सी लड़की खड़ी है और वहाँ आपको गुसा आ गया तो क्या आप गाली गलुच करेंगे क्या आप अपशब्द कहेंगे क्या आप अगले इनसान को जिस कारण से गुसा आया है बला बुरा कहेंगे नहीं उस समय भी आप ये कोशिच करेंगे कि आप स्टाइल लगाकर किसी तरह से इस्टाइल लगाकर उस बात को दबा दें या मीठा बोलकर क्या करता है भईया आपको ऐसा नहीं करना चाहिए आपको उस लड़की पर इंप्रेशन डालने कोशिश करेंगे कि कितना सांत इंसान है कितना सभ्य इंसान है कितना सौंभ्य इंसान है इसे क्रोध ही नहीं आता इसे गुस्सा ही नहीं आता तो दोस्तो ऐसी कई इस्ततियां हैं ऐसी कई परिस्तितियां हैं ऐसी कई सिचुईशन्स हैं ऐसे कई मौके आएंगे जसे मैं आप गुस्सा कर सकते हैं लेकिन आप जान बुझकर कुस्से को दबाने की कोशिश करेंगे क्योंकि आपको पता है यहां गुस्सा कर लिया तो बा बला बुरा कहता है इस्सोरेज़ की बात कर ले मैं का मैं पार्मा की बात कर लें ऐसे बहुत सारे फिल्ड है जहां आपको लगातार कंटमडर से मिलना What है ऐसे बात से बाते हम सुनते हैं लेकिन उस समय हम गुस्टा नहीं होते हैं गुस्य को कंडूल करते हैं सर कोई आप सोच लीजिए समय ले लजीए मैं बात में आता हम सर आप सही कह रहे हैं आप वास直म ऐसा होता है सर लेकिर हमारे यह ऐसा यह आप यह सहा नहीं है आप कुछ ना कुछ बोलकर तो बात को दबाने की कोशिश करते हैं तो दोस्तों गुसा करना आपके हाथ में है, कब गुसा करना है, कब गुसा नहीं करना है, यह आप तह करते हो, और जो आप तह करते हो, वो आपके हाथ में ही होता है, कब हसना है, यह भी आप तह करते हो, कब गुसा करना है, यह भी आप तह करते हो, तो दोस्तों जब ये समझ जाओगे कि गुशा आपके हाथ में हैं तो आप गुशा नहीं करोगे जब भी गुशा आए उस समय मूह मत खोलना क्योंकि गुशे का सबसे बड़ा जो कह सकते हैं कि शोथ है गुशे का बार आने का सरीर से वो आपका मूह है एक सारा गुस्सा बारा होता है, बड़ा एरिया होता है इस कारण से, तो जब भी गुस्सा आए, उस वक्त मुँ बन कर लेना, अंदर अंदर घुटे रहना, आँखों से गुस्सा दिखा देना, लेकिन मुँ से गुस्सा बार मत निखालना, क्योंकि दोस्तों, गुस्से में राय है यही सला है आपको कि जब भी गुसा है उस वक्त मूँ मत खोलना बस मन के अंदर उस वक्त आप 10 तक या 20 तक या 30 तक जब तक आप comfort फीलना करें गिंती गिनना शुरू कर देना है ना मुठी भीच लेना ऐसे मुठी पर निकाल देना लेकिन उस समय गिंती गिंताद देना मुठ से कुछ बोलना मत अगर मुठ से बोल दिया तो बात और भी गड़ जाएगी मुठ से बोलना मत आप देखना धेरे धेरे गिंती के साथ एक दो तीन चार पाच शे साथ आट, नौ, दस तो दोस्तों आज के लिए इतना काफी है बहुत जल्दी नई वीडियो लेकर सन्याओंगा आपके तब तक के लिए थेंक्यू वेरी मॉच, have a nice day